लोकसभा चुनाव की तारीखों का कल आगाज हो जाएगा, लेकिन कांग्रेस अभी भी सत्तारूढ़ बीजेपी से चुनाव की तैयारियों में पिछड़ती नजर आ रही है। राहुल गांधी देश में भारत न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, इसका सीधा असर कांग्रेस के उम्मीदवार चयन पर पड़ रहा है। हम बात करेंगे यहाँ पर कि रतलाम झाबुआ लोकसभा सीट पर पेच क्यों फंसा हुआ है। एक पखवाड़े पहले ही, यानी पंद्रह दिन पहले ही बीजेपी ने अनीता नागर सिंह चौहान को अपना उम्मीदवार बना दिया और पूरी पार्टी उनके पीछे खड़ी हो गई। संगठन उनके पीछे है और तीनों जिलों में उनके लगातार हर श्रेणी के कार्यक्रम हो रहे हैं। इसके उलट कांग्रेस में उम्मीदवार का चयन होल्ड कर दिया गया। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे टक्कर हो रही है रतलाम जिले के सैलाना के एमएलए रहे हर्ष विजय गहलोत यानी गुड्डू भैया और कांतिलाल भूरिया के बीच में। अब ये टक्कर क्यों है? टक्कर इसलिए है क्योंकि जीतू पटवारी ये चाहते हैं कि अब पुराने लोगों को रिटायर्ड किया जाए और नई पीढ़ी को आगे बढ़ाया जाए। इसके लिए वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि टिकट कांतिलाल भूरिया की जगह कांग्रेस आला कमान हर्ष विजय गहलोत यानी गुड्डू भैया को दे, और इसी लड़ाई में, इसी लड़ाई के चलते ये टिकट होल्ड हुआ है। आपको हमने पिछले वीडियो में एक संस्मरण भी बता दिया था कि किस तरीके की चर्चाएँ नेताओं के बीच में रतलाम में हुई थी जब राहुल गांधी की भारत न्याय यात्रा यहाँ से निकली थी। अब आज है तारीख पंद्रह, पंद्रह मार्च। अब आज से आगे क्या सीन है, आज का स्टेटस क्या है, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे, अंत तक बने रहिएगा। अब ताज़ा अपडेट ये है कि शुरुआती दौर में पिछड़ने के बाद कांतिलाल भूरिया अब रेस में थोड़ा सा आगे हो गए हैं। जी हाँ, ताज़ा आज की खबर यह है कि कांतिलाल भूरिया रेस में आगे हो गए हैं। दिग्विजय सिंह की कोशिशें रंग ला रही हैं और साथ में डॉक्टर विक्रांत भूरिया ने जो अपने लिंक बनाए हैं कांग्रेस आला कमान के करीबी लोगों से, वो लिंक काम आ रहे हैं। तो ताज़ा खबर ये है कि परसों तक जो नज़र आ रहा था कि हर्ष गहलोत उर्फ गुड्डू भैया शायद आगे हैं, तो आज की तारीख में आगे कांतिलाल भूरिया हो गए हैं। यहाँ पर हम ये घोषणा करने की स्थिति में नहीं है कि टिकट कौन पा जाएगा, लेकिन कौन आगे है ये बताने की स्थिति में है। परसों के वीडियो में हमने बता दिया था आपको कि टक्कर चल रही है, किस तरीके की चल रही है, लेकिन आज जो रिपोर्ट्स हैं उसमें माइलेज कांतिलाल भूरिया के पक्ष में जाता है। राहुल गांधी के करीबी लोगों में से ज़्यादातर लोग इस चीज़ के लिए कन्विंस हो गए हैं कि कांतिलाल भूरिया का ये अंतिम चुनाव है, वो लड़ना चाहते हैं, जबकि बाकी जगह नेता लड़ने से बच रहे हैं, तो फिर अवसर दिया जाना चाहिए।
ये ज़्यादातर राहुल गांधी के आसपास के नेताओं ने मानस बना लिया है। अब अभी भी जीतू पटवारी अपने प्रयासों में लगे हुए हैं। उनकी पूरी कोशिश है कि कांतिलाल भूरिया का टिकट कट जाए, उनकी जगह ये हर्ष विजय गहलोत को टिकट मिल जाए। और इस सब में जो सैलाना के एमएलए हैं कमलेश्वर डोडियार, उनकी याद भी कांग्रेस को आ गई है। चर्चाएं हैं कि कांग्रेस के नेता, दोनों खेमों के नेता कोशिश कर रहे हैं कि कमलेश्वर डोडियार कांग्रेस आलाकमान को ये सहमति दे दें कि इस उम्मीदवार के साथ हम सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन खबर है कि कमलेश्वर डोडियार ने साफ इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि वो भारत आदिवासी पार्टी को ही लोकसभा में अपनी पूरी ताकत और समर्थन देंगे और लड़ेंगे, इसलिए वो किसी के साथ जाने वाले नहीं हैं। ये उन्होंने ऐलान कर दिया है। अब इसमें आज क्या होने वाला है वो हम आपको बता देते हैं कि आज एक महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है दिल्ली में। वो अघोषित बैठक है। जी हाँ, ये अघोषित बैठक है क्योंकि घोषित बैठक होगी 18 तारीख को, जब 17 तारीख को राहुल गांधी की भारत न्याय यात्रा का मुंबई में समापन हो जाएगा। 18 तारीख को राहुल गांधी उस बैठक में शामिल होंगे ताकि ये संदेश दिया जा सके कि सारे टिकटों का ऐलान बगैर राहुल गांधी की पूछे नहीं हुआ है, राहुल गांधी की मौजूदगी में हुआ है। तो जिन नामों को आज हरी झंडी मिल जाएगी वो नाम फाइनल करके घोषित नहीं होंगे। एक बार औपचारिक रूप से उनको रखा जाएगा 18 तारीख को राहुल गांधी के सामने और वहां पर फैसला होगा और उसी देर शाम को रतलाम झाबुआ की सीटों के नामों का भी ऐलान हो जाएगा और देश प्रदेश की कई सीटों के नामों का ऐलान हो जाएगा। तो मैंने कहा कि फैसला शाम तक हो जाएगा, रतलाम सीट पे भी हो जाएगा। अब ये फैसला क्या हुआ इसकी जानकारी संभव है कि अगर आठ बजे के पहले हो गया तो मैं आज रात को आपको लाइव आकर दे दूंगा, अन्यथा फिर सुबह आपको एक वीडियो के जरिए हम आपको बता देंगे। भले 18 तारीख को कांग्रेस घोषित करे, लेकिन हम आपको बता देंगे कि किसका नाम फाइनल हुआ है, बीजेपी की अनीता नागर सिंह चौहान के सामने कौन लड़ने वाला है। तो ये ताज़ा अपडेट था। और इसी के साथ आपको फिर से बता दें कि मध्य प्रदेश में एक बार फिर से गुटबाजी साबित हो गई है कांग्रेस में। भले कांग्रेस कहती रहे कि कांग्रेस एक है, लेकिन जिस तरीके से रतलाम की सीट पर हुआ है वो ये साबित करता है कि कांग्रेस एक नहीं है। फिलहाल आपकी, आपके हिसाब से कौन उम्मीदवार हो सकता है, आप भी स्वतंत्र हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा।